दोस्तों ssc gd 2023 की मेडिकल डेट्स को लेकर अभी कुछ दिन पहले एक नोटिस वायरल हुआ, जिसके अंदर बताया गया कि आपके जो मेडिकल्स हैं वो 15 जून के आसपास कंडक्ट करवाए जाएँगे। हालाँकि ये जो नोटिस था ये डिपार्टमेंटल नोटिस बताया जा रहा है, कोई इंटरनल नोटिस बताया जा रहा है, लेकिन ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर कोई भी ऑफिशियल नोटिस इसके रिगार्डिंग अभी अवेलेबल नहीं है। लेकिन अगर इस नोटिस को आप बेस मानकर चलते हैं तो यहाँ पर दो ऐसी मेन चीज़ें हैं जिनका ख्याल आपको अभी से रखना पड़ेगा। अब कौन सी है वो दो ऐसी चीज़ें, वो भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। साथ में हम डिस्कस करेंगे आपके physical result को लेकर कि कब तक देखने को मिलेगा और मेडिकल डेट एक्चुअल में आपकी कब तक जो है वो जारी हो सकती है और क-, किस मंथ में आपका जो मेडिकल है वो यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि आपका कंडक्ट करवाया जाए, उसके ऊपर भी हम यहाँ पर बात करेंगे। बस आपको करना क्या है, वीडियो को एंड तक देखना है और अगर वीडियो यूजफुल लगती है तो लाइक शेयर कर देना वीडियो को, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अभी दो तीन दिन पहले एक नोटिस वायरल हुआ कि ssc gd की जो मेडिकल है उसकी जो डेट्स हैं वो 15 जून के आसपास डिसाइड की जाएंगी। 15 जून के बाद उसका जो आपका मेडिकल है वो कंडक्ट करवाया जाएगा और आपके जो फिजिकल हैं उनमें से एक लाख तीन सौ चौहत्तर समथिंग कैंडिडेट्स को पास किया गया है मेडिकल के लिए। 15 जून के आसपास आपका जो है मेडिकल स्टार्ट हो जाएगा। बट ये सारी चीज़ें एक इंटरनल नोटिस के बेस के ऊपर ही निकल कर आ रही हैं, ऑफिशियल कोई भी इस तरह का डेटा अवेलेबल ऑफिशियल साइट पर नहीं है। लेकिन फिर भी अगर हम ये मानते हैं कि अगर ये नोटिस कहीं ना कहीं अगर सच हो जाता है और आपकी जो मेडिकल है वो 15 जून से ही अगर स्टार्ट हो जाते हैं, सो ऐसे में कौन सी ऐसी दो चीज़ें हैं जिनका आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखने की जरूरत है और इवन आपको वेट भी नहीं करना चाहिए कि आपकी मेडिकल डेट्स कब तक आएंगी। आपको आज से ही इन चीज़ों के ब-, को जो है ठीक करना अपना स्टार्ट कर देना चाहिए अगर आपको लगता है कि इन चीज़ों में आपको कहीं ना कहीं मेडिकली अनफिट हो सकते हो। तो फर्स्ट चीज़ यहाँ पर क्या है, फर्स्ट है यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स आपके, ठीक है। सिर्फ दो चीज़ें जिनके अंदर आप बाहर हो सकते हो और सेकंड यहाँ पर है आपका मेडिकल पॉइंट्स, ठीक है, मेडिकल पॉइंट्स। इनमें से अगर आप मेडिकल पॉइंट्स को क्लियर कर लेते हैं, बट अगर आप डॉक्यूमेंट्स में बाहर हो जाते हैं देन भी आपको बाहर कर दिया जाएगा, और डॉक्यूमेंट पास करते हो मेडिकल पॉइंट मिलता है तब भी आपको बाहर कर दिया जाएगा। इसके लिए जरूरी है कि आप दोनों चीज़ों को यहाँ पर क्लियर करो। डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपके मेनली क्या आता है, डॉक्यूमेंट्स के अंदर मेनली आपका आता है आपका नेम के अंदर, ठीक है, आपका फादर नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका एड्रेस, ठीक है, आपका डोमिसाइल। इनके अंदर आपकी जो मेन चीज़ें हैं उनके अंदर आपके कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। जिस स्टेट से आपने अप्लाई किया, क्या आप उसका डोमिसाइल रखते हैं या नहीं रखते हैं, क्या आपके एड्रेस में आपके father name date of birth अगर मैच करती हैं फॉर्म से जो आपने फिल किया था या नहीं करती हैं, आपके नेम में तो कोई गलती नहीं है। ये सारी चीज़ें अगर आपके नहीं है तो आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वहाँ पर आपको वेरिफिकेशन दे दी जाएगी। बहुत सारे बच्चों के crucial date का इशू यहाँ पर होगा कि क्रूशियल जो है उस डेट के बाद के आपके जो कास्ट सर्टिफिकेट्स बने हुए हैं, बट क्रूशियल डेट का इशू ऐसा होता है जिसको आमतौर पर एक्सेप्ट कर लिया जाता है, तो इसका ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बट इन चीज़ों के बारे में आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है। <coughs> अगर इन चीज़ों के अंदर अगर आपको लगता है कि हाँ मुझे कुछ दिक्कत है, तो आपको एज सून एज पॉसिबल इन चीज़ों को ठीक करवा लेना चाहिए, क्योंकि अगर मेडिकल पंद्रह जून से हो गया तो आपको टाइम नहीं मिलेगा इन चीज़ों को ठीक करवाने का। सो अभी आपके पास दस पंद्रह दिन का समय है, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी चीज़ों को चेक करके आप अपडेट करवा लीजिए अगर आपको लगता है कि कोई कमी है या कोई गलती इनके अंदर है। दूसरा है मेडिकल पॉइंट्स को लेकर, बहुत सारे आप में से बच्चे होंगे जिनको मेडिकल पॉइंट्स होंगे, लाइक आपके फॉर एग्जाम्पल teeth, मेन कॉमन बताऊं आईज, उसके बाद लेग्स के अंदर आपके चार तरह के हो गए, नोकनी, आपके फ्लैट फुट हो गया, बो लेग हो गए, ठीक है। इसके बाद आपके हैंड्स के अंदर हो जाता है कैरिंग एंगल हो गया, वेरिकोस वेन आपका हो गया, जो इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं आपकी नोज के अंदर हो गया, तो जो इस तरह की आपकी प्रॉब्लम्स है उनको डिटेक्ट करना अभी से ज़रूरी है। अगर आपके नोकनी की प्रॉब्लम है तो पंद्रह दिन के अंदर आप एक्सरसाइज से उसको कुछ ए, एक एंगल पे जो आपको प्रिस्क्राइब्ड एंगल है उस एंगल तक आप उसको लेके आ सकते हो ताकि आप मेडिकली अनफिट ना हो। या फिर आपको वेरिकोस वेन है तो उसके बारे में भी आप कुछ सजेस्ट सजेशंस हैं वो डॉक्टर से ले सकते हैं अपनी आइज के लिए, अपने नोज के लिए, दांतों के लिए कि आपके चौदह डेंटल पॉइंट बन रहे हैं या नहीं बन रहे। तो इन सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है ताकि मेडिकल तक के इस लेवल पर पहुंचने के बाद आपको बाहर ना किया जाए और आप भी जॉब के नज़दीक पहुंच सके, वरना इतनी लंबी जर्नी आप करके आए और फिर यहाँ पर इन दोनों की वजह से अगर आप बाहर हो जाते हो तो कहीं ना कहीं हार्ट ब्रेकिंग है, कहीं ना कहीं वो अच्छी बात नहीं है। सो इन चीज़ों का आप ध्यान रखो, सिवाय इस डेट के पीछे मत जाओ, ये पंद्रह जून हो या पंद्रह जुलाई हो, no issue, not a big deal, but आपको अपने आप को क्या मैनेज करके चलना है उन चीज़ों के ऊपर आपको ध्यान देना है। अब अगर मैं बात करूं आपके मेडिकल डेट को लेकर कि जो मेडिकल आपकी है क्या वो पंद्रह जून को कंडक्ट करवाया जा सकता है, तो आप देखिएगा कि अभी जो नादिया जो था सेंटर था उसके ऊपर फिजिकल छः तारीख तक जून तक चलने वाले हैं, उसके बाद उसके रिकॉर्ड्स वगैरह मेंटेन किए जाएंगे। इसके अलावा अभी रिजल्ट वगैरह है वो भी आपका पेंडिंग है, अभी वो भी नहीं आया। रिजल्ट के बाद रिजल्ट आने के अप्रोक्सीमेट आप मानकर चलिए आपको पंद्रह दिन का समय तो मिलना ही मिलना चाहिए। ऐसा नहीं है आज रिजल्ट आया और दो दिन बाद आपका मेडिकल कंडक्ट करवा दिया जाएगा। सो इन सारी चीज़ों को देखते हुए कम पॉसिबिलिटी लगती है कि पंद्रह जून को आपका जो मेडिकल है वो कंडक्ट करवाया जाएगा, बट हाँ पॉसिबिलिटी ये है जून एंड आपका हो सकता है, ठीक है। अदरवाइज जुलाई तो आपका कंफर्म है ही कि जुलाई के अंदर आपका जो मेडिकल है वो कंडक्ट करवा ही दिया जाएगा। जुलाई मिड में करवाओ या जुलाई एंड तक करवाओ या स्टार्टिंग में करवाओ, बट जुलाई के अंदर आपके मेडिकल यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। अगर मैं रिजल्ट की भी बात करता हूँ कि आपका फिजिकल का रिजल्ट कब तक आएगा, तो वो भी पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि आपका पंद्रह तारीख के बाद ही आएगा। अब क्यों आएगा वो मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो छः तारीख जो छः तारीख तक आपका सिक्स्थ ऑफ जून जो आपका नादिया जो सेंटर है उसके ऊपर जो फिजिकल चल रहे हैं वो कंप्लीट होने के बाद एक डेटा कंप्लीट तैयार होगा। तो अप्रोक्सीमेट मुझे लगता है जून के अंदर आपका फिफ्टींथ ऑफ जून के बाद ही आपका जो रिजल्ट है वो आपको देखने को मिल सकता है। It's all about the possibilities. अगर नादिया वाले सेंटर का जो रिजल्ट है अगर वो उसको कंसीडर नहीं करते हैं, वो कहते हैं कि हम इस एक सेंटर का रिजल्ट अलग निकाल देंगे, या फिर इसके अलावा कुछ ऐसे बच्चे थे जो हाइट वगैरह के लिए अब आ, अपील कर उन्होंने की थी कोर्ट वगैरह में और वो पास हो गया और उनका जो रिजल्ट है वो अलग से निकाला जाएगा, तो हो सकता है कि आपका जल्दी कर दिया जाए। बट अगर ये कॉमन अगर इंक्लूड करके चलते हैं तो यहाँ पर जो आपका जो रिजल्ट है वो पंद्रह जून के बाद ही आपका जो है वो पब्लिश किया जाएगा। फिर वो बीस बाईस या पच्चीस के पास किया जाता है और उस कंडीशन के अंदर आपका जो जून एंड है वो भी यहाँ पर नहीं होगा। फिर जो आपका मेडिकल है वो जुलाई एंड तक जा सकता है कि मिड ऑफ जुलाई या फिर जुलाई एंड के बाद जुलाई एंड में आपका जो फिजिकल है वो यहाँ पर कंडक्ट करवाया जाए, ठीक है। तो बस यही कुछ अपडेट्स थी आपके लिए। होप सो आपके डाउट क्लियर हुए होंगे और अगर वीडियो यूजफुल लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में और अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप बिल्कुल पूछना मत भूलिएगा, मैं कोशिश करूंगा आपका रिप्लाई करने की। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, नमस्कार, जय हिंद।